नम्सकार दोस्तों स्वागत आप सभीका दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 2019 के लोकसवा चुनाओं के बड़े सर्फटी को बुरी तरे से हार मिलेगी और किस पार्टी के सरकार मिनने बाली है तो दोस्तों जानेगे पूरी खबर के बारे में उससे पहले आपसे चोटी सी रिक्वेस्ट रहेगे वीडियो पर लाइक कर दें शेर कर दें क्योंकि आपका लाइक और आपका शेर ही हमारी मेनेत का फल होता है साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाका चैनल को सस्क्राइब करें तो बैल आइकन को जुरूर दबाइए ताकि आपको दि कुण भारत में नया पर्दान मंत्री बनेगा किस पार्टि के सरकार जबाव बहुमत हासिल करती हुई नजर आ रही है तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं सर्वे के बारे में तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं आपको आगड़े जी हाँ दोस्तों तेलंगाने में तदा BJP और कॉंग्रेस को यहाँ पर अच्छी कासे सीटे नहीं मिल रही है और इन दोनों का यहाँ पर बुरा हाल है तो वहीं तदा TRS जो है सबसे बड़ी पार्टी के रूप में चेतरे पार्टी के रूप में यहाँ पर उभर कर सामने आ BRS आएगी जो 18 सीटों पर सबसे जटा साथा पहले स्तान पर रहीगी वहीं हाँ पर 20 सीटों के अंदर सिमठती वी नजर आ रही है तो वहीं कॉंग्रेस जो है वह महत्уетर 0 मंगाले में जो बीजेपी का जो परदसन रहेगा बस सबसे अच्छा रहेगा लेकिन कॉंग्रेस का जो है पस्ति मंगाले में खाता खुलता हुआ भी नहीं दिखाई दे रहा वहीं दोस्तों बात करते हैं गुजरात की तो गुजरात में 26 लोग सभा के सीटे हैं जिसमें से बीजेपी के खाते में यहाँ पर 26 के 26 सीटे जाती हुए नजर आ रही है तो कॉंग्रेस के खाते में यहाँ पर कोई भी सीट नहीं जाएगे और अन्य के खाते में यहाँ दोस्तों परदानमंत्री के गरेराजे में जो परदानमंत्री हैं बीजेपी के वहुमत यहाँ पर बीजेपी के खाते में यहाँ पर दोनों की दोनों सीटे जाती हुए नजर आ रहे हैं और कॉंग्रेस का गोवा में खाता भी नहीं खुलता हुआ दिखाई देरा जी हां दोस्तों वहीं बात करते हैं जाती हुए नजर आ रहे हैं तो बीजेपी जो है अपना अच्छा परदसन करते हुए सबसे जादा सीट भी यहाँ आ रहे है तो वहीं कॉंग्रेस के खाते में यहाँ चार सीटे जाने का अनुमान एक्जिट पॉल में आ रहा है जाते हैं तो यहाँ पर भी कॉंग्रेस जो है वह अपना परदसन अच्छा नहीं कर पारी है और यहाँ पर सबसे जादा बड़ यहाँ जितने वाली है जो ही जो है इस जाата में जो है जो है कम सीटें कॉंग्रेस के हाथ यहां पर लगने वाली वहीं दोस्तों नागलैंड के बात करते हैं तो नागलैंड में एक लोग सभा के सीट जो कि बीजीप के खाते में हापर कोई भी सेट आती वहीं नजर नहीं आ रही है दोस्तों मेगाले की बात करते तो मेगाले में दो लोग सबाद के सीटे हैं जिसमें से बीजेपी के खाते में यहाँ पर एक सीटे जा रही है जबकि कोंग्रेस का तिरीपुरा में नहीं खुलता हुआ दिखाए देरा जी आ जाती हुई नजर आ रही है कॉछे की राजी है जहां पर अच्छा पर्दसन कर रही है जिसमें से एक है अरुणा चल पर्दस वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं फशेजबन अच्छा पर्फिती हिसमें से बीजीपी भीफेराथ को किया पर रही है जिसमें से नहीं कॉल पाुरी रही है जिसमें से बीजीपी के खाते में यहां पर कोई भी सीट्ट नहीं जाएक जाएक सांगा करने काश सकती है तो वहीं कोंग्रेश के खाते में आपर तीन सेटे जाती हुए नजर आ रहे हैं जी हाँ दोस्तों यहाँ पर काफी कम सेटे जों पंजाब में बिल रहे हैं वहीं आमादवी पार्टी यानि आपको भी हापर जीरो सेट का सामना करना पड़ सकता है वहीं दोस्तों जम्बू क काफी बेहतर परदसन आपना नहीं कर पाईगा और काफी पीछे रहने वाली है और वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं उत्राखंड के जी हाँ दोस्तों बात कर लेते हैं दिल्ली की जी हाँ दोस्तों दिल्ली में साथ लोग सभा की सेटे हैं जो के बीजेपी यहाँ पर साथ की साथ सीटें जीतने वाली है और यहां पर खाता नहीं खुलाता और 2019 दोस्तों बात करते हैं राजस्तान के तो राजस्तान में यहां पर बीजेपी को जो वो 24 सीटे मिल रही है तो वहीं कॉंग्रेस को यहाँ पर एक सीट का सामना करना पढ़ रहा है जी हां दोस्तों अब भी हमें करके जुरू बताइगे किसी शर्कार जाते यांने अब साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आया तो इसे शेर भी किजेगा वही दोस्तों बात कर लेते हैं महाराष्टर के बिज़ीपी के खाते में आपर 40 सीटे जाती हुए नजर आ रही है जबकि कोंग्रेस के खाते में आपर मैज 8 सीटों के अंदर ही महारास्टे में भी सेमाटने वाली है जिसमें से बीज़ीपी और चीव सेना का यहां पर गटपंदर ना और बीज़ीपी जो एंडिया जो है लिएंपां करते हुए 40 सीटे जीते हैं कि जबकि यहांपर कोंग्रेस को जो है नजर खार रही है है उत्तरपदयस की और यहां पर आठ इस्ट मिले का अनुमाल लगाया जा रहा है दोस्तों उत्रपदयस इक्षट को यहां पर सबसे बड़ा जटका लगने वाला क्यूंग च्रोप यहां से जीतने वाला नहीं प्रदस्तन अपना करने वाली है वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं तदा तमिलाडू की जिए अगे निकलती हुई नजर आ रही है एकजिट पोल में वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं करनाटक में तो करनाटक के 28 लोक्की सिटे है जिसमें से 24 सिटे है तो वहीं कंगरिस के खाते में वहीं दोस्तों के निकलते हैं जो है यहाँ पर दस सीटे जीत कर दोसरी बड़ी पर चैत्रिय पार्टी के रूप में उपर कर आएगे जबकि राष्टी स्तर के पार्टी को देखे तो यहाँ पर कॉंग्रेस अच्छा पर्दस्न कर रही है जबकि बीजेपी यहाँ पर काफी पीचे रहने वाली है और वही बीजेडी को यहाँ पर 6 सीटे मिलती हुए नजर आ रही है जी हाँ दोस्तों ओडिसा जो राजे है वहाँ पर बीजेपी को काफी अच्छा भहूंबत मिलता हुआ नजर आ रहा है वो 15 सीटे यहाँ पर मिलेगे भई बीजेडी को भी यहाँ पर 6 सीटे तो कॉंग्रेस का खाता नहीं को लेगा कॉंग्रेस का उड़िसा से इस बार भी सूपड़ा जो है वह साफ होता हुआ नजर आ रहा है वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं कुल कि जीए हां दोस्तों हमने सभी राज्योवाईज आपको षीटे दिखा थी अब बात करते हैं कूल सीटों की ऐ서 तब 252 की बात की जाए तो 500 22 एख़़ए है या निए वहीजिप और गटपंधन को यहां पर बताईए अगर आपको आप भी दोस्तों हमें कमेंट को वोक्स में जरूर बताएगे कि आप किसके सरकार चाहते हैं और वहीं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों शेर भी केजिएगा और वीडियो के नीचे दिये लाल बटन पर जाकर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बैल आइकन को जुरूर दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो के नॉटिविक्शन आपको मिलती रहे मिलते हैं को वीडियो में जब तक के लिए जाहिंग धन्यवाद